Life is a time pass, क्या फर्क पड़ता है, कोई दिक्कत नहीं, पता नहीं, जो थारी राय सो मारी राय। Nothing to do, nowhere to go. देखो सुनो मत बोलो। Wherever, whenever, whatever you are, be hundred percent Karnataka. किसी को आओ मत कहो, किसी को जाओ मत कहो, ना कुछ पाना ना कुछ खोना। Who asked you? Live at zero complaint level. मौज में रहो, be happy.
श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा श्री कृष्णा। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः, गुरु साक्षात् परं ब्रह्म, तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। कार्तिकेय जी ने प्रश्न पूछा भगवान शिव से, कुमारः पितरम आत्मानुभवम अनुब्रूहीति उवाच पप्रच्छ स होवाच परशिवः। तो शिवजी ने अपने पुत्र कार्तिकेय इस प्रश्न का उत्तर दिया। प्रश्न क्या था? आत्मानुभवम अनुब्रूहीति। अभी देखो इस प्रश्न में परेशानी क्या है। ये प्रश्न हमको बताता है कि आत्मा की अनुभूति क्या हो सकती है, ये कोई नहीं बता सकता। देखो, आपने रसगुल्ला खाया, हाँ जी खाया, कैसा अनुभव है? अब कौन से शब्दों में बोलोगे? बंगाली खाएगा तो नाचेगा, गुजराती खाएगा तो रोएगा। देखो, अनुभव कभी भी शब्दों में व्यक्त नहीं हो सकता।
नहीं तो मैं ऐसे कहूँ, मैंने खाना खा लिया, बहुत बढ़िया, आपको खाने की जरूरत नहीं। नहीं, अपना जो स्वरूप का अनुभव है, यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सा, जो शब्दों में बांधा नहीं जा सकता। और यही बात सभी साधकों के जीवन में होती है। हम पूछना चाहते, जानना चाहते, यार वो रियलाइजेशन के बाद कैसा होता है? कुछ नहीं होगा। आंखें देखेगी, कान सुनेंगे, मन में गुस्सा आएगा, सब कुछ होगा, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। देखो, इसको केवल हम आ, इस प्रकार से बता सकते हैं कि उस पर हमको अपने आप को ही मेहनत करनी पड़ेगी। जैसे ये अनुभव कैसा होता है, अब यहाँ जाने के पहले हम आपको थोड़ा ट्रेलर देते हैं। अब इसकी कल्पना करो आप, यदि आप आकाश हो, स्पेस हो, तो आकाश का अनुभव कैसा है? तो सबको आधार देता है। नैनम छिन्दन्ति शस्त्राणि, नैनम दहति पावकः, न चैनं क्लेदयन्त्यापः, न शोषयति मारुतः। आकाश पृथ्वी के द्वारा प्रभावित नहीं होता, पानी के द्वारा नहीं, अग्नि के द्वारा नहीं और वायु के द्वारा नहीं। ये आकाश का अनुभव है। और आकाश किसी का तिरस्कार भी नहीं करता। अब ये अनुभव आत्मा का अनुभव होगा। अब आप करो, देखो तो यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सा। इसीलिए जितने भी सत्संग है ना, झूठ मूठ है, सीरियस मत होना। परमात्मा के बारे में जो भी बोलो झूठ है, और दुनिया के बारे में बोलो जो, वो भी झूठ है। तो झूठ का तमाशा चल रहा है सब। देखो संतो, अध्यात्म का तात्पर्य खामो खाम खाली पीली सीरियस होकर के मत रहना, हल्के फुल्के रहो। कितने हल्के फुल्के? जितना आकाश हल्का फुल्का है। और यही अपना स्वरूप है महाराज। ये उदाहरण हमने आपको हजार बार दिया, एक आध बार तो क्लिक होगा। हमारी दृष्टि सभी रूप रंग को आधार देती है, लेकिन किसी के द्वारा प्रभावित नहीं होती। लाल रंग के कारण लाल नहीं, पीले के कारण पीली नहीं, किसी का तिरस्कार भी नहीं, किसी के प्रति आसक्त भी नहीं।
अब ये जो हमारा अनुभव है, जैसे दृष्टि रूप रंग के द्वारा प्रभावित नहीं होती, सभी रूप रंगों को आधार देती है। आप यहाँ सौ लोग बैठे हो, सौ के जगह में हजार आ जाए तो मेरे दृष्टि पर कोई प्रभाव पड़ेगा क्या? अरे बाप रे, इतनों को देखना है। और यदि आप सब भाग जाओ यहाँ से, मुझे क्या फर्क पड़ने वाला है? माने जो किसी के भी द्वारा प्रभावित नहीं होता, लेकिन सबका आधार है। सी मत्तः स्मृति ज्ञानम अपोहनंच, मेरे ही कारण जागृत स्वप्न सुषुप्ति और चकारात समाधि। इसीलिए जगत में जानने लायक यदि कोई वस्तु है तो अपना आपा है। इसीलिए यह जो प्रश्न है कार्तिकेय जी का कि आत्मानुभव कैसा होता है, आप अपने आप ढूंढ के निकालो, कोई नहीं बता सकता। देखो, फिर भी शिव जी अब अपने पुत्र को बताते हैं, परब्रह्म स्वरूपोहम परमानंदमस्म्यहम केवलम ज्ञान रूपोहम केवलम परमोस्म्यहम केवलम शांतरूपोहम केवलम चिन्मयोस्म्यहम केवलम नित्यरूपोहम केवलम शाश्वतोस्म्यहम केवलम सत्व स्वरूपोहम त्यक्त्वा अहम अपि अहम सर्वहीन स्वरूपोहम चिदाकाश अस्मि अहम केवलम तुर्यरूपोस्मि तुर्यातीतोस्मि केवलः सदा चैतन्यरूपोस्मि चिदानंदमयोस्म्यहम केवलाकाररूपोहम अस्मि शुद्धरूपो अस्मि अहम सदा केवलम ज्ञानरूपोस्मि केवलम प्रियमस्म्यहम। अब इसमें देखेंगे एक शब्द कितने बार रिपीट हुआ है, केवल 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 केवल। अब इस केवल को पकड़ लो तो आपने सब पकड़ लिया। हमारे वेदांत की भाषा में केवल की परिभाषा आती है कि सजातीय विजातीय और स्वगत भेद रहित वस्तु को केवल कहते हैं। जैसे चेक लिखते हैं ना, सौ रुपये मात्र, मात्र माने केवल, उससे ज्यादा नहीं। तो जब केवल कहा है तो केवलम ज्ञान रूपोहम। पहले जब हमारे मुंबई में हमारे सत्संग होते थे तो वो केबल पर जाते थे, क्योंकि बंगालियों में वकार नहीं होता, बकार ही होता है। Therefore no Bengali is ever worried.
Is buried, don't be buried, no I am outside. तो वो क्या कहेंगे? केवलम ज्ञान रूपो हम, केवलम परमोस्मि हम। वो तो केवल का अर्थ क्या हो गया? तीन प्रकार के भेद होते हैं। विजातीय भेद, जाति का अर्थ है आकार, मनुष्य जाति, पशु जाति, वनस्पति जाति, पक्षी जाति। उसके बाद तो ये विजातीय भेद क्या हो गया कि पेड़ पौधों से पशु पक्षी अलग है, ये विजातीय भेद हो गया। अब सजातीय भेद क्या होगा? सजातीय भेद होगा सभी के सभी पशु है, लेकिन एक घोड़ा एक गधा है, भेद हो गया। अब एक ही पशु है गाय, अब उस ये घोड़े गधे का भेद क्या हो गया? सजातीय। अब स्वगत भेद, एक ही गाय है, उसके सींग उसके दुम नहीं है, उसके दुम उसका पेट नहीं है, उसका पेट उसके पैर नहीं है, स्वगत भेद, जिसको स्टैटिस्टिक्स में कहते हैं कि error variance within yourself, तीन प्रकार की बात। तो ये तीन प्रकार के भेद जहाँ नहीं है वह ज्ञानमय हूँ। अब देखो कितनी सहज बात है ये। हमारी दृष्टि भेद में जाती है। जब हम भेद का दर्शन करते हुए भी अभेद को ग्रहण कर सकते हैं, तब जाकर के हमने केवलम ज्ञान रूपो हम समझ लिया है। देखो अब यह जगत के लेकर के क्या भेद है? जीव जगत ईश्वर तीन हो गए, और तीन को लेकर के पांच भेद हो जाते हैं। जीव और ईश्वर का भेद, जीव और जगत का भेद, ईश्वर और जगत का भेद, जगत और जगत का भेद, और जीव और जीव का भेद। तो जब तक के ये भेदों में हम फंसे हैं तब तक के हम फंसे रहेंगे। अब भेद शब्द का दूसरा अर्थ निकालो। भेद माने रहस्य। देखो आपके स्वास्थ्य का क्या भेद है? हम लाइफ बॉय साबुन खाते हैं सुबह सुबह। देखो भेद माने रहस्य। अब क्या रहस्य है, ध्यान से सुनना। एक ही ब्रह्म, इसमें कहा है ना कि परब्रह्म स्वरूपो हम, एक ही परमात्मा, एक ही वेदांत में जिसको ब्रह्म कहते हैं उसी को योग में परमात्मा और भक्ति में भगवान, बात एक ही है, शब्दों में ना फंसे। तो एक ही ब्रह्म उपाधियों के कारण अनेक प्रतीत होता है। <clears throat> माया की उपाधि चढ़ा दी तो ईश्वर बन गया, पंचकोशों की चढ़ा दी तो जीव बन गया, और नाम रूप की चढ़ा दी तो जगत बन गया। जैसे एक ही आदमी पिता की उपाधि चढ़ा दी तो पुत्र बन गया, पत्नी की उपाधि चढ़ा दी तो पति बन गया, और पुत्र की उपाधि चढ़ा दी तो पिता बन गया। तो क्या वो तीन हुआ? संतो, यही चिंतन की बात है। चिंतन के जगह में हम चिंता करते हैं। देखो, अमेरिका की बात है, हम गए थे किसी के यहाँ और उनके एनआरआई पेरेंट्स आए हुए थे, और <clears throat> वो बुढ़ाऊ ने अपने बच्चे को बताने के लिए हमारे कंधे पर बंदूक रख दी और बताना शुरू कर दिया। बच्चा उनका, वो भी वहाँ का आईटी का कोई आदमी होगा पढ़ा लिखा, तो हमको कहते स्वामी जी हमने अपने माँ बाप की सेवा आखिरी दम तक करी। आजकल के बच्चे माँ बाप को बिल्कुल आदर नहीं देते। वो अपने बच्चे को कह रहा था, वो आया हमारे, वो बच्चा भी उन्हीं का था। तो उसने कहा, पापा आ, आपके पिताजी को तो हमने देखा नहीं, आ, कब हो गया था उनका देहांत? बेटा क्या बतावे, वो जल्दी चले गए थे, चालीस की उम्र होगी वो चले गए थे। पापा आपकी उम्र कितनी है? अरे जल्दी मरो ना, हम भी सेवा करेंगे आपकी, आप मरने का नाम ही नहीं ले रहे। कभी तो चिंतन करो, मरना है। तो दुखी कौन हो रहा है? पुत्र दुखी होता है, पति दुख होता है, पिता दुखी होता है। ये तीन कहाँ है? एक आदमी को तीन होठ होते हैं क्या? एक पुत्र का होठ है और एक पति का है, एक पिता का है? नहीं। इसी प्रकार से परब्रह्म स्वरूपो हम, एक ही तत्व औपाधिक अनेकता में ऐसा उलझ जाते है, जाते हैं हम लोग, बस उसको भूल गए, बाकी फालतू चीजों को ध्यान दे रहे हैं। देखो महाराज, अब ये अनुभव को आप कैसे बताओगे? पिता के सामने होते हुए भी पिता से परेशान नहीं होगे, पत्नी के सामने होते हुए भी पत्नी से परेशान नहीं होगे, पुत्र के सामने होते हुए भी पुत्र से परेशान नहीं होगे। जैसे जागृत स्वप्न सुषुप्ति समाधि, चारों को हम आधार देते हैं, किसके द्वारा परेशान है? कुछ नहीं। कितने बादल आके चले गए, आकाश को कुछ नहीं। इसी प्रकार से कितनी जागृत स्वप्न सुषुप्ति आके चले गए, हम ज्यों के त्यों है।
तो स्थूल देह की उपाधि चढ़ा दी, जागृत पुरुष विश्व बन गए। सूक्ष्म देह की उपाधि चढ़ा दी तो तेजस और स्वप्न पुरुष बन गए। दोनों के अभाव की उपाधि चढ़ा दी तो प्राज्ञ बन गए, सुषुप्त। देखो तो जितने भेद है ये औपाधिक है। औपाधिक अनेकता मिथ्या होती है। मिथ्या का तात्पर्य होते हुए भी नहीं होती। तो शिवजी कहते हैं परब्रह्म स्वरूपोहम परमानंदमस्मि हम। आदमी परमानंद है, पुत्र पिता के कारण परेशान, पति पत्नी के कारण परेशान, पिता पुत्र के कारण परेशान, आदमी मौज में है। देखो परमानंद स्वरूपो हम। तो क्या करना पड़ेगा? करने का धंधा छोड़ दो, समझदारी से जीना है। ये करने का रोग ऐसा जबरदस्त हो गया है कि हम मेडिटेशन भी करते हैं, भक्ति करते हैं। अरे बाबा उपासना करते हैं, भक्ति होती है हृदय में। लड़का लड़की से प्यार करता है और धड़ाल से गिर जाता है, इसीलिए कहते हैं ना I have fallen in love, पढ़ो। लेकिन मां अपने बच्चे से प्यार करती नहीं, उसके हृदय में बच्चे के प्रति प्यार होता है। भगवान के प्रति प्यार होना है, करना नहीं। ये करने का ऐसा भयानक रोग हो गया है कि मेडिटेशन भी करते हैं, half an hour meditation, rest of the day frustration. इस करने से अपने आप को बचाओ। इसीलिए परमानंद स्वरूपो हम परमानंदमस्मि हम केवलम ज्ञान रूपो हम। तो केवल ज्ञान क्या हो गया? जहां ज्ञान के त्रिपुटी का अभाव है, ज्ञाता ज्ञान ज्ञेय, ये त्रिपुटी का जहां अभाव है वो अपना स्वरूप है। अब इसको ऐसा समझो, वह ज्ञान जहां ज्ञाता निर्माण नहीं होता वो परमात्मा है। वह अनुभव जहां अनुभव कर्ता निर्माण नहीं होता वो परमात्मा है।
क्योंकि अनुभव कर्ता निर्माण नहीं होता तो ये अनुभव कैसा है ये बताने वाला भी कोई नहीं होगा। और इसीलिए कि मैं रियलाइज हूँ, मैं जानता हूँ, ये मैं की तो खाट खड़ी कर दी है। देखो, जिस अनुभव में अनुभव करता होता है वो संसार है। देखो संतो, केवलम ज्ञान रूपो हम, यह जो ज्ञाता ज्ञान ज्ञेय की त्रिपुटी है ये मन है, और वह ज्ञान जहाँ ज्ञाता और ज्ञेय का द्वैत का अभाव है वो परमात्मा। बिल्कुल सिंपल बात है। इस प्रकार से उन्होंने अपने अनुभव को कहा। उसके पश्चात हमने पिछले बार किया, इसलिए हम जरा स्पा फास्ट जा रहे। उसके पश्चात आगे जा कर के फिर <clears throat> उन्होंने अपने इस अनुभूतियों को विस्तार से बताया है। अहम शिष्यवद आभामी, अहम लोकत्रयाश्रयः त्रयाश्रयः, अहम कालत्रयातीत, अहम वेदैरुपासितः। अब ये मैं को अनुभव क्या है ये बता दे। अहम शिष्यवद आभामी, मैं ही शिष्य हूं, मैं ही गुरु हूं। एक आपको टेक्निक बताते, चिंतन करो, मजा आएगा। हमारे योग वासिष्ठ में आता है विषय। ये विचार हमको बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम एक क्षण में मन शांत हो जाएगा आपका। दो दर्पणों को एक दूसरे के सामने रखो तो दोनों दर्पणों में इतने प्रतिबिंब हो गए कि जिसकी कोई गिनती नहीं। इसी प्रकार से हमारे सपने में इतनी दुनिया होती है, उसमें साधु संत होते हैं, चोर उचक्के होते हैं, आ, अच्छा होता है, बुरा होता है, सब कुछ होता है। कहाँ? हमारे सपने में। ध्यान से सुनना, जब हमारा सपना खत्म हो जाता है, जब हम उठ जाते हैं, उसके बाद कभी चिंतन किया क्या यार उसमें जो चोर मेरे से पैसे चुरा के ले जा रहा था, उसने पैसे कहाँ रखे होंगे? गायब। यदि ये बात क्लियर हो गई, और आगे जाओ। हम सभी के सभी ब्रह्मा जी के सपने में हैं महाराज।
ब्रह्मा जी खर्राटे मार रहे और हम दुखी हो रहे। जब ब्रह्मा जी जग जाते, जिसको महाप्रलय कहते हैं, ब्रह्मा जी जग गए तो किसकी हिस्ट्री लिखेंगे क्या? ऑटोबायोग्राफी ऑफ ए डम्बो। कहाँ गया वो जिसकी ऑटोबायोग्राफी लिखी थी? देखो संतो, और एक महत्व की बात, जब आपका सपना बढ़िया होता है ना, तब टूटता नहीं। बढ़िया शादी का सपना है, शादी हो रही है और खूब लोग आए, धूम धड़ाका, बड़ा आनंद से चल रहा। उतने में उसी शादी में कहीं आग लग जाती है, आज अरे बाप रे, अच्छा हो गया आग जब। इसी प्रकार से ये जागृत सपना जो है ना, जब तक कहीं गुड़ी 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 चल रहा है, समझ लो फंसे रहो इसमें। देखो, और जब तुलसीदास जी को उनकी पत्नी कहती है, आप जितने पागल मेरे लिए हो रहे हो उतने राम के लिए हो जाओ तो राम के दर्शन हो जाएँगे। कितने पत्नियों ने कितने पतियों से ये कहा, कितने बने तुलसीदास, कितने बने देवदास। संतो, अपने जीवन की हर एक बुरी घटना ईश्वर का अनुग्रह होता है। देखो, इस अनुग्रह को पहचानना यही भगवान के प्रति भक्ति होती है हृदय में। हमारे जीवन का एक भी अनुभव अनावश्यक नहीं होता, हम समझते नहीं उसको। इसीलिए अहम शिष्यवदाभामी, मैं ही शिष्य का रूप ले रहा हूँ। श्रीमद् भागवत में ये कथा आती है। भगवान को एक बार मौज हुई और उन्होंने सोचा कि ये शिष्य कैसा होता है, मेरे शिष्य होके देखूं, वही शिष्य बन गए। फिर चक्कर आया, और इसको सिखाने वाला गुरु भी तो चाहिए, अच्छा मैं ही गुरु बन जाता हूं। वही दो बना, अलग अलग कुछ नहीं है। देखो, इसीलिए अहम शिष्यवदाभावी अहम लोकत्रयाश्रयः, और मैं ही ये तीन लोक माने कौन से, यही अपने रोज के जो है जागृत स्वप्न सुषुप्ति, तीनों का आधार मैं ही हूं। यही हमारे भोलेनाथ के तीन आंखें हैं। देखो, आंखों से देखा जाता है। जागृत स्वप्न सुषुप्ति का जो आधार है वही मैं हूं। और अहम कालत्रयातीतः, कालत्रय भूत वर्तमान भविष्य, अहम वेद ही उपासितः, यह जो मैं है इसको कहते वेदैश्च सर्वै अहमेव वेद्यः। तो जगत में वेद्य का तात्पर्य जानने योग्य, जगत में यदि जानने योग्य कुछ है तो अपना स्वरूप है, उसको पहचानो। देखो, बाकी सब ठीक है। ये कितनी छोटी सी बात है। समझो हमने आपको पूछा कि बताइए महात्मा गांधी के चश्मे का नंबर कितना था, मालूम है? नहीं मालूम। क्या फर्क पड़ता है? देखो अपना महामंत्र है, क्या फर्क पड़ता है? अमेरिका का चौथा प्रेसिडेंट कौन था मालूम है? नहीं। तो क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है जब मैं कौन हूं ये नहीं मालूम होता है तब। इसीलिए सर्वैः वेदैः अहमेव वेद्यः, इस मैं को पहचानो महाराज। अहम शास्त्रेण निर्णीतः, अहम चित्ते व्यवस्थितः, मत्यक्तः नास्ति किंचिद् वा मत्यक्तम पृथ्वी च वा। तो मैं ही सबका आधार हूं। इस प्रकार से अपने आप को पहचानना यही आत्मानुभव है। तो क्या हो गया आत्मानुभव? हम किसी के विरोधी नहीं, निर्विरोध सत्ता, निर्विशेष अनुभूति। देखो जहां जहां विशेषता आ गई संसार शुरू हो गया। हम लोगों में क्या कम विशेषता है? एक और, अभी मैं आध्यात्मिक बन गया, बनावटी हो ना। देखो मैं स्त्री पुरुष स्त्री, जवान बूढ़ा, पढ़ा लिखा अनपढ़, अमीर गरीब, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र, ब्रह्मचारी गृहस्थ वानप्रस्थ संन्यासी, गुजराती बंगाली, कितनी विशेषताओं का बोझा हम ढो रहे हैं। एक और बोझा स्पिरिचुअल आजकल वही बन गया। अरे बाबा ये बनावटी धंधा छोड़ दो, असली साधना है न कर्मणा न प्रजया धनेन त्यागे नहीं किए अमृतत्व मानस। हम पर विश्वास मत रखना, अपने अनुभूतियों का विश्लेषण करके उसे सीखना। नींद क्या होती है? त्यागे नहीं के, हर चीज को त्याग करते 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 आखिर में जाके ये न त्यजसी तत्यज, आखिर में क्या रहता है? सिर्फ एक ही मंत्र चलता है। अब I want to sleep, I want to sleep, I want to sleep. जब तक ये आए है और वांट है तब तक के स्लीप नहीं महाराज। जब इस मय को भी त्याग दो तो सत्संग में भी कर्राटे लगते हैं। और इसीलिए हमको जो सत्संग में सोते हैं ना, उनके प्रति बहुत आदर है। तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं क्या? चली जाओ। तबीयत ठीक है, ओके।
तो सत्संग में जो सोते हैं ना, वही असली सत्संगी होते हैं। देखो, एक बार हमको एक ने कहा था, स्वामी जी वो आदमी सो रहा था आपके सामने, आम, आपने उसको क्यों नहीं जगाया? हमने कहा देखो दुखी मत होना, हमारा एक सिद्धांत है, मौज में रहो। तुम यहाँ किस लिए आए हो? दुखी होने के लिए कि खुश रहने के लिए? खुश रहने के लिए। वो खुश था, अब तुम ट्राई करते रहो। देखो महाराज, जो व्यक्ति अन्य के कारण दुखी होता है वो बेवकूफ होता है। हमारे कन्हैया लाल देखो, कभी दुखी हुए? आप लोग एक पत्नी के कारण परेशान होते हैं। हमारे कन्हैया की सोलह हजार एक सौ आठ बटालियन थी, कभी दुखी हुए? देखो, पूरी भगवत गीता भी भगवान ने हँसते हँसते बताई है। एक बुढ़ाओ ने हमको कहा था कि स्वामी जी महाराज आप तो जवान हो और ठीक है, लेकिन भगवत गीता को इतना हल्का फुल्का नहीं बताना चाहिए। हमने कहा अच्छा महाराज हम नहीं बताएँगे। तो हमारे साथ जो एक कमंडलू था उसने कहा कि स्वामी जी आपने क्यों नहीं बताया? हमने कहा देखो वो बड़े हैं, बड़ों से कभी भी आर्ग्यूमेंट नहीं करना, जो कुछ भी बोले ना तुरंत हाँ कह दो, दो क्षण में वो भूल जाते हैं और आपको शांति मिलेगी। बुढ़ाओं के साथ कभी भी नहीं झगड़ना है। देखो धृतराष्ट्र के साथ कोई झगड़ा कोई निकला उसमें से? इसीलिए बिल्कुल मन को शांत रखो। लेकिन मुझे बताइए आप इतना हल्का फुल्का क्यों बताते हैं? हमने कहा तुमने गीता पढ़ी है तो उसको पता चलेगा भगवान कृष्ण ने भगवान गीता कैसी बताई। संजय कहते हैं प्रसन्निव भारत। जब ओरिजिनल भगवत गीता लाइटली बताई है तो तुम हेवीली क्यों बता रहे हो? देखो महाराज, कारण क्या था? आप कभी इमरजेंसी वार्ड में गए होगे पेशेंट को लेकर के, तो वहाँ देखो कितना फर्क होता है। जो पेशेंट के साथ जाते हैं ना, उनको लगता है कि अब आकाश टूट पड़ा है, और वहाँ के जो नर्स डॉक्टर होते हैं उनके पास हर पेशेंट ही आता ही है इसका इमरजेंसी का, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, कोई बात नहीं रख दो। इसी प्रकार से कन्हैया के सामने ये युद्ध की परिस्थिति, कोई बात नहीं, हो जाएगा ठीक। और अर्जुन को कैसा होगा, क्या होगा, मैं उसको मारूँगा, इसको करूँगा। भगवान को मालूम था कि मैंने इसको ऑलरेडी लगा दिया है। देखो, जिस दिन आपकी ये दृष्टि खुल जाएगी ना, समझ लेना आपके माध्यम से अब प्रभु प्रकट हो रहे हैं। भगवान के दर्शन के लिए परेशान मत होना कभी, भगवान के दर्शन से कुछ नहीं होता। उन्होंने मुझे बताई एक बात, मैं आपको बताता हूँ।
भगवान की परेशानी मालूम है क्या है? उनको हाथ नहीं है, तो वो ढूंढ रहे हैं कोई ऐसे खाली हाथ कि जो स्वार्थ में लगे हुए नहीं है, तब जाकर मैं उन हाथों से प्रकट हो सकता हूं सेवा और प्रेम के रूप से। मुझे वाणी नहीं है, मैं ऐसी वाणी चाहता हूं कि जो खाली है, जो आत्मश्लाघा और परनिंदा में व्यस्त नहीं है, ताकि मैं उससे प्रकट हो सकूं आनंद के रूप में। भगवान को अपने माध्यम से प्रकट होना तब संभव है जब हम लायक होंगे तब। नालायक व्यक्ति को केवल गवर्नमेंट जॉब मिल सकता है। भगवान लायक व्यक्ति को ढूंढ रहे हैं, जिसके माध्यम से प्रभु प्रकट होते हैं उसको महात्मा कहते हैं। देखो महाराज, इसीलिए आत्मानुभव क्या है ये इस प्रकार से, और उसके लिए उन्होंने बताया था अहम ब्रह्मास्मि मंत्रोयम ज्ञानानंदम प्रयच्छति सप्तकोटि महामंत्रम जन्म कोटि शतप्रदम। और इसीलिए सर्वान सर्व मंत्रान उत्सृज्य एतम मंत्र समभ्यसेत सद्यो मोक्षम अवाप्नोति नात्र संदेह मण्वपि। इसीलिए अपने आप को पापो हम पाप कर्मा इस चक्कर में मत फंसो। फिर क्या है, कहते हैं कि <clears throat> अहम ब्रह्मास्मि, यह जो मंत्र है, मंत्र का तात्पर्य रटना नहीं है। ओम भूर्भुवः भगवान कंफ्यूज हो जाते, कौन बोल रहा है यार, किसका मंत्र है? नहीं, मननात्रायते, उसका मनन करना है। अहम ब्रह्मास्मि का अर्थ क्या है? मैं अनंत हूं, रियली अनंत हूं, ना तो जन्म हुआ है, ना तो मैं बढ़ रहा हूं, ना तो मेरी मृत्यु का अनुभव है, ना तो मुझे अपने अभाव की कल्पना भी है। नित्योपलब्धि स्वरूपोहम आत्मा। इस स्थिति में सहज रूप से नित्य निरंतर रहना यही आध्यात्मिक साधना है। देखो, हमारे भगवान शंकराचार्य कहते हैं, देहन्यासो ही संन्यासः नैव काषाय वाससा नाहम देहो महात्मेति निश्चयम ज्ञान लक्षणम। अपने स्वरूप में हमको निष्ठा प्राप्त करनी है, और स्वरूप की निष्ठा यही है, ना कुछ पाना ना कुछ खोना।
देखो, परमात्मा की प्राप्ति होगी तो वो खो भी जाएँगे, अपने स्वरूप को पहचानना है। इसीलिए अहम मन ब्रह्मास्मि मंत्र समभ्यसेत, इस पर चिंतन करते रहे। धीरे धीरे हम अपनी पुरानी जो धारणाएँ हैं उनको मिटा करके, ध्यान से सुनना, पुरानी जो हमारी धारणाएँ हैं उनको मिटा करके नई धारणा निर्माण नहीं करते। आप कर्म में चले जाओ, योग में चले जाओ, सांख्य में चले जाओ, सब जगह में एक का निर्माण करते हैं। पहले मैं भोगी था, अब मैं योगी हूँ। देखो, पहले मैं सिनेमा देखता था, अब मैं सत्संग देखता हूँ। पहले मैं मांस खाता था, अब मैं गायों से कंपैरिजन करता हूँ। मैं ज्यों का त्यों है, हमारे मैं को मुक्त नहीं किया जाता, मैं से मुक्त होना है। देखो महाराज, जब मैं से मुक्त हो गए तो मानापमानयो कोई मतलब ही नहीं। सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो। धीरे धीरे ये हमारे जीवन का एक सहज भाव बन जाता है। देखो, विशेषता जहाँ आ गई वहाँ संसार शुरू हो गया। परमात्मा निर्विशेष सत्ता है, निर्विशेष ज्ञान है और निर्विशेष आनंद है। हमको या तो विषयानंद मालूम है, भोगानंद मालूम है, वासनानंद मालूम है। देखो, जो ब्रह्मानंद है उसको हमको पहचानना है, और वही है, वो यही है कि जिसमें विशेषता कुछ नहीं, वो किसके जैसा नहीं है। इसीलिए एक शब्द आता है ये अनुपमेय, जिसकी उपमा किसी के साथ नहीं दिए जा सकती। जैसे एक लड़की को कहते ओ तुम तो एकदम चंद्रमा के जैसे सुंदर हो, तो दो चेहरे हो गए। जब एकमेवा द्वितीय है तो किसके जैसे? देखो संतो, इस स्थिति में नित्य निरंतर 24 घंटे रहना, और फिर दुनिया में कैसे रहना, कर्नाटक नाटक करो, नाटक कैसे करो, जैसा अभी आप कर रहे, मानो सुन रहे।
देखो संतो, कोई कठिन नहीं है। यहाँ हमारा तीसरा अध्याय पूरा हो गया था। अब हम चतुर्थ अध्याय में प्रवेश करते हैं। कुमारः परमेश्वरम पप्रच्छ। फिर कुमार जी ने पूछा शिव जी से, जीवन मुक्त विदेह मुक्त यो स्थिति अनुब्रूहीति सहोवाच परशिव। अब ये चतुर्थ अध्याय किसके लिए है? जिन्होंने पहले तीन अध्याय का काढ़ा बना करके पिया है उनके लिए। देखो, एक विषय आता है भगवत गीता में तीन स्थानों पर। द्वितीय अध्याय में आता है स्थित प्रज्ञ के लक्षण के रूप में, बारहवें अध्याय में आता है भक्त के लक्षण के रूप में, और चौदहवें अध्याय में आता है कि जो गुणत्रयातीत पुरुष है उसके बारे में। ये तीनों का तात्पर्य क्या है? तात्पर्य ये नहीं कि हम किसी बाबा जी को देखे देखे लंबी दाढ़ी है क्या टिक मार कर दिया, दाढ़ी ठीक नहीं काट दिया। अन्य के इवैल्यूएशन के लिए ये विषय नहीं होते। साधु संतों के जो लक्षण, जीवन मुक्त पुरुष के जो लक्षण शास्त्रों में आते हैं, ये साधकों के लिए साधना करने की दिशा होती है। देखो, कई बार हम लोग ज़्यादा ही एक्साइट होकर के जल्दी जल्दी गलती गलती से साधु संतों के प्रति अपशब्दों का प्रयोग करते हैं। हम यदि साधक है तो हमको ये अधिकार नहीं। देखो महाराज, हमको कोई अधिकार नहीं कौन कैसा है कहने का। हमको किसी को सुधारना भी नहीं है। देहाभिमाने गलिते विज्ञाते परमात्मनि यत्र यत्र मनो याति तत्र तत्र समाधया। यदि हम देहात्म भाव से उठे हैं तो देखो जीवन की दृष्टि ही बदल जाती है। शास्त्रों के अध्ययन का तात्पर्य अपने दृष्टि में परिवर्तन लाना। देखो विचार करने की प्रक्रिया, दृष्टि बदल जाती है। कैसे? उदाहरण से समझो। एक यूजलेस लड़का मेडिकल कॉलेज में जाता है, तो जब कॉलेज में जाने के पहले लोगों को देखता था कि पुरुष है, स्त्री है, यहाँ का है, वहाँ का है, ये देखता था। अब वहाँ जा कर के उसने ट्रेनिंग लिया डॉक्टरी का। डॉक्टरी का ट्रेनिंग लेने के पश्चात आदमी को भूल गया, स्त्री को भूल गया, पेशेंट को देखने लग गया।
अब उसके दृष्टि में परिवर्तन आ गया। देखो, एक बार हम ऐसे कहीं खड़े थे, ऐसे थके हुए थे बहुत, तो कमर पर हाथ रख करके ऐसे टेढ़ा कर रहे थे अपने आप को। उतने में एक अम्मा आई, कहते हैं कि स्वामी जी आ, मुझे आपसे कुछ पूछना है। अरे मुझे पूछना है तुमसे पहले। क्या तुम डॉक्टर नहीं हो क्या किडनी वाली? आपको कैसे पता चला? अरे तुम्हारी दृष्टि से। बोले हाँ, क्योंकि आप ऐसे खड़े थे तो किडनी में तकलीफ होती है, तो यहाँ थोड़ा दबाने से आराम लगता है। तुमको लगा मुझे किडनी का तकलीफ है, तो हमारे पांडुरंग भगवान को तो भयानक हो गई किडनी, हमेशा खड़े रहते हैं ऐसे। देखो, दृष्टि में परिवर्तन लाना यही शास्त्रों के अध्ययन का तात्पर्य है। दृष्टि में परिवर्तन आया तो दर्शन बदलता है, दर्शन बदलता है तो जगत के साथ व्यवहार बदलता है, व्यवहार बदलता है तो हमारे अनुभव बदलते हैं, अनुभव बदलते हैं तो जीवन बदलता है। शुरू कहाँ से हुआ? अपने बुरी नजर वाले अपनी नजर टेस्ट करा ले। देखो, इसीलिए अब यह प्रश्न पूछते हैं, जीवन मुक्त विदेह मुक्त यो स्थिति अनुब्रूहिति, ये दोनों में क्या स्थिति है दोनों की, ये हमको बताइए। तो हमने इसलिए इंट्रोडक्शन दिया इसमें कि हम ये जो कर पढ़ने जा रहे हैं किसी पर उतारना मत। लगता है सेवेंटी परसेंट तो रियलाइज हो गया है और थर्टी परसेंट बचा है। अनंत में परसेंटेज नहीं होता। देखो, अनंत में आपके सभी गणित फेल हो जाते हैं। तो यहाँ अब शुरू करते हैं। चिदात्मा हम परात्मा हम निर्गुणो हम परात्परः आत्ममात्रेण यत्तिष्ठेत् स जीवन मुक्त उच्यते। देहत्रयातिरिक्तोऽहं शुद्ध चैतन्यमस्म्यहं ब्रह्माहमिति यस्यान्तः स जीवन मुक्त उच्यते। आनंद घनरूपोऽस्मि परानंद घनोऽस्म्यहं यस्य देहादिकं नास्ति यस्य ब्रह्मेति निश्चयः परमानंदपूर्णो यः स जीवन्मुक्त उच्यते। यस्य किंचित् अहं नास्ति चिन्मात्रेणावतिष्ठते चैतन्यमात्रो यस्यान्तः चिन्मात्र एकस्वरूपवान् सर्वत्र पूर्ण रूपात्मा सर्वत्र सर्वत्रात्मावशेषकः आनंद अति अतिरव्यक्तः परिपूर्णश्चिदात्मकः। अब ये दो चार श्लोक हमने जो पढ़े हैं इसमें से दो चार शब्द ले लो, बाकी आपको होमवर्क चिंतन करो। चिदात्मा हम परात्मा हम निर्गुणो हम परात्परः आत्ममात्रेण यहाँ तिष्ठेत स जीवन मुक्त उच्यते। तो जीवन मुक्त कौन है? देखो, चिदात्मा हम, मैं का अर्थ केवल शुद्ध चैतन्य।
देखो, और ये तब ग्रहण होगा जब हमारी दृष्टि भेद से उपरत होकर के भेद के अनु अधिष्ठान के तरफ जाएगी तब। अब उदाहरण से समझ लो, आप यहाँ इतने सारे लोग बैठे लोग हैं, आप अनेक क्यों हो गए? क्योंकि आपके बीच में आकाश है। तो साधारण व्यक्ति हमारे जैसा जब देखेगा तो क्या कहेगा, यहाँ इतने सारे लोग आ गए। अरे बाबा, ये इतने सारे लोगों के साथ आपने और भी कुछ देखा है क्या? नहीं, और तो कुछ नहीं। और क्यों, क्यों नहीं कुछ? दोनों के बीच में यदि आकाश नहीं होता ये अनेकता प्रकट नहीं हो सकती। ध्यान से देखा, रूप को हमने देखा, रूप के अभाव को देखा, फिर रूप को देखा, इसीलिए दो हो गए। लेकिन हमारी दृष्टि कहाँ जाती है? केवल आकार पर, रूप पर। और इस रूप का जो आधार है निराकार आकाश, उसका दर्शन होते हुए भी हमारा ध्यान उसके तरफ नहीं जाता। अब कौन क्या करे इसके लिए? देखो संतो, श्री राम श्री राम श्री राम श्री राम, चार बार कहा। ये चार क्यों हुआ? और ओ चार बार श्री राम कहने में और एक बार ओम कहने में समय उतना ही लगा। ये चार क्यों हो गए? ये ओम एक क्यों रहा? क्योंकि एक श्री राम के बाद शब्द का अभाव था, तो अनेकता बनने के लिए अभाव, शब्द के अभाव की आवश्यकता है। और हमने उस शब्द के अभाव को ग्रहण किया था, तभी तो चार गिना था। जब लेकिन एक दीर्घ ओंकार का उच्चारण हुआ तो उसमें बीच में गैप नहीं थी, इसीलिए एक बार हुआ। तो असली अनुभव क्या है हमारा? हमारा अनुभव यह है कि हम भाव और अभाव दोनों को प्रकाशित करते हैं, और इसीलिए हम भाव अभाव के परे हैं।
ये अनुभव होता है जीवन मुक्त पुरुष का, जो अस्ति नास्ति प्रत्यय में सीमित नहीं होता, वो अपना स्वरूप है। जब हमको अपने अभाव के अनुभूति की असंभावना है, किसी को भी अपने अभाव का अनुभव नहीं आ सकता। यदि ऐसी बात है तो मैं हूँ कहने की क्या आवश्यकता है? देखो, अभी दिन है, रात नहीं है, अस्ति नास्ति। ये भीमपुरा है, बड़ौदा नहीं है, अस्ति नास्ति। 2023 है, 2024 नहीं, अस्ति नास्ति। देखो, केवल एक ही ऐसा अनुभव है जो अस्ति नास्ति इस प्रत्ययों के परे है। देखो, चिदात्मा हम परात्मा हम निर्गुणो हम परात्परः, इसीलिए हमें कोई गुण नहीं है, सद्गुण भी नहीं, दुर्गुण भी नहीं। कई बार हम ये सद्गुणों में फंस जाते हैं। मनुष्य दुर्गुणों से बहुत जल्दी छुटका पा सकता है। देखो, कोई आदमी समझो आलसी हो तो संभावना है कि आलस का त्याग कर देगा। कोई आदमी ज़्यादा ही किचकिच करने वाला हो, गुस्सा करने वाला हो, बहुत कर्म में बिजी रहने वाला हो, उससे भी वो उपरत हो सकता है। लेकिन कोई आदमी सुबह जल्दी उठ जाता है चार बजे, नहा धो करके ध्यान करता है, योगा करता है, पूजा करता है, उसके बाद किसी से झगड़ा नहीं करता, मांस मच्छी नहीं खाता, अपने हाथ से स्वयं पाकी है, मंदिर में जाता है, शास्त्रों का अध्ययन करता है, अब उसको तो कोई सुधार ही नहीं सकता। कोन्योस्ति सदृशो मया यक्षे दास्यामि मोदिष्ये, भगवान कहते गीता में। अर्जुन की ये स्थिति थी। अर्जुन कहता है भगवान को, ये जो धृतराष्ट्र के दुर्बुद्धि पुत्र है, और हम कौन है? अस्मा भी ही प्रपश्यत भी ही, हम तो समझदार हैं ना। जो व्यक्ति अपने को समझदार कहता है वो बेवकूफ होता है। समझदार होके रो रहे हो। कथम भीष्मम अहम संख्ये द्रोणम च मधुसूदन। माने मेरे दादाजी और मेरे गुरु को मैं कैसे मारूं? कहने का तात्पर्य क्या है? यदि आपके दादाजी आपके गुरु हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, समस्या तो यही है इसीलिए चिदात्मा हम परात्मा हम निर्गुणो हम परात्परः। अपने में अच्छे गुण बुरों में गुणों में मत फंसना। ये जो प्रोफेशनल सत्संगी होते हैं ना, हमारे वृंदावन की बात है। एक अम्मा हमको मिली और हम, हमसे गलती हो गई, हमने पूछा उसको, अम्मा कैसी हो, कोई आया नहीं तुम्हारे साथ, ये हमारी गलती थी तो हमको भुगतना पड़ा। उन्होंने स्वामी जी क्या बताऊं, मेरा लड़का जो है बहुत तामसिक है, इसको कहते शास्त्रीय गाली। हमने कहा फिर पतित पावन सीताराम क्या हो गया उनको, वो तो इतने राजसिक है कि उनको टाइम ही नहीं मिलता। एक को सात्विक बना दिया, एक राज, एक को तामसिक राजसिक। हाँ, आप कैसे आ गए? हाँ मैं सात्विक हूँ इसलिए आ गई। अरे कोई भी गुण अपने आप में अच्छा बुरा नहीं होता। देखो, यदि आप तमोगुण को आह्वान नहीं कर सके तो नींद नहीं आएगी, यदि रजोगुण का आह्वान नहीं कर सके तो जगोगे नहीं, यदि सत्वगुण का आह्वान नहीं कर सक, करोगे तो सत्संग में सो जाओगे। देखो, हर एक की आवश्यकता है। इसीलिए परा निर्गुणो हम परात्परः, तो अपने आप को गुणों के साथ जोड़ करके अपना वर्णन या किसी अन्य का वर्णन करना यह अध्यात्म नहीं है। देन आत्म मात्रेण यतिष्ठे, जो केवल शुद्ध आत्म रूप से ही रहता है, इसको हमारे योग शास्त्र में कहते हैं आत्मख्याति। देखो, विशुद्ध चक्र में उसका स्थान होता है। बहुत महत्व की बात है ये। आपके अनाहत चक्र में से आप यदि बच गए तो इदम वृत्तियों के द्वारा प्रभावित होना शून्य हो जाएगा। इदम वृत्ति रहित अहम वृत्ति को ही कहते हैं आत्मख्याति, इसीलिए विशुद्ध चक्र कहते हैं उसको। तो हम केवल आत्मरूप से स्थित है, माने कुछ बने नहीं। आदमी होता है, पति बनता है, आत्मा होता है, जीव जगत ईश्वर बनता है। आदमी से पति कैसे बनता है? उपाधि को धारण करके। इसी प्रकार से परमात्मा, ब्रह्म, भगवान तीन उपाधियों को धारण करके तीन नाटक शुरू कर देते हैं। इसीलिए आत्मा मात्रेण यतिष्ठेत जीवन मुक्त स उच्यते। इसीलिए जीवन मुक्त पुरुष जो है उनको इस दुनिया से कुछ लेना देना नहीं होता।
देखो हमारे तुलसीदास जी महाराज ले लो, स्वांत सुखाय तुलसी रघुनाथ गाथा। उन्होंने रामायण का प्रचार करने के लिए रामचरितमानस नहीं लिखा। देखो जहां जहां सोशल वर्क होता है, एनजीओ, एनजीओ मालूम है ना आपको, नॉन गॉडली ऑर्गेनाइजेशंस, ये सब केवल संसार ही है। आप यदि वास्तविक अध्यात्म में रहना चाहते हो ना, तो जगत में फंसो मत। जो कुछ करना है कर्नाटक है। पिताजी के सामने तो चुप रहो, पुत्र के सामने तो उसकी सुनो मत, पति के सामने है, पत्नी के सामने है तो चुप रहो। दोनों कुछ भी बोलने दे, पति ने कुछ बोला तो पत्नी ने कुछ नहीं बोलना चाहिए, घर में शांति रहेगी। पत्नी ने कुछ बोला तो पति ने चुप रहना चाहिए। पत्नी की जब गलती होती है तो पति ने माफी मांगना चाहिए, आपके घर में शांति होगी। हल्के फुल्के रहो, अध्यात्म का बोझा नहीं होता। त्यागी नहीं के अमृतत्व मानसु। आत्ममात्रेण यत्तिष्ठे जीवन मुक्त स उच्यते। देहत्रय अतिरिक्तोहम शुद्ध चैतन्यमस्म्यहम ब्रह्माहमिति यस्यान्तः स जीवन मुक्त उच्यते। देहत्रय अतिरिक्तोहम, देखो ये हमारे तीन देह है, ये भी हमको कहाँ मालूम था। जब कभी आकर के टकराए वेदांत के सत्संग में, तब जाकर के पता चला, अच्छा अच्छा तीन देह है, मुझे पता ही नहीं था। मुझे लगा कि मैं ही हूँ पापो हम पाप कर्म हम। देखो ये एक बात आपको बताई थी, ध्यान से सुनना। जिस दिन आपके अंतःकरण में ये दृढ़ भाव हो जाएगा, देह को एक भी अनुभव नहीं होता। जितने अनुभव होते हैं अच्छे बुरे, वो केवल मन को होते हैं। तो जितना हम अपने देह की फिक्र करते हैं, उसको खाना पीना और अच्छा खाना देना, बुरा मत देना, ऑर्गेनिक फूड सब कुछ करना है, करो, नथिंग रॉन्ग, लेकिन वही सब कुछ नहीं है। तो जैसे हम देह की फिक्र करते हैं, देह के द्वारा काम करते हैं और देह के ऊपर काम करते हैं। We work by the body, we work on the body.
जितना आप योगा करते हो और जितना एक्सरसाइज करते हो, इससे क्या मिलता है? बॉडी को फिट रखने के लिए। इसी प्रकार से मन के भी दो भाग है। We are working by the mind and we have to work on the mind. हमने अपने मन को संवारने के लिए आज तक क्या किया है, अपने अंदर झांक के देखो। देखो, मन में विचार आते हैं, इसका अर्थ ये नहीं कि हम विचारक है। देखो, चिंता और चिंतन, इसमें बहुत ही छोटा सा फर्क है। दोनों वृत्तियां हैं, चिंतन भी वृत्ति है और चिंता भी वृत्तियां है। लेकिन चिंता वो वृत्ति है जिसके द्वारा हम अपने ही विचारों में उलझ जाते हैं, और चिंतन वो वृत्ति है कि जिसके द्वारा हम अपने विचारों की उलझन से सुलझ जाते हैं। कितनी छोटी सी बात है। इसीलिए जहां जहां हम अपना ध्यान अपने मन के तरफ रखना है, अध्यात्म नित्या विनिवृत्त कामा, भगवान कहते हैं पंद्रहवें अध्याय में, घर को अच्छा रखना चाहिए, कपड़े ठीक से पहनने चाहिए, खाना सब कुछ करो, नथिंग रॉन्ग, लेकिन मन को संवारना है। देखो, मन को संवारने के लिए <clears throat> दो बातें। एक तो इसको समझना है कि हम मन के द्वारा काम करते हैं और मन के ऊपर काम करना है, इसका क्या अर्थ है। Working by the mind and working on the mind, what is the difference? Working by the mind माने मन से काम करना है, इसका तात्पर्य क्या हो गया? डिफॉल्ट सेटिंग्स। हर जगह में मुंह मारना, हर एक को उपदेश करना, हर एक को एडवाइस करना, हर एक पर कमेंट करना, ये हमारा डिफॉल्ट सेटिंग हो गया है। इसीलिए हमारी आनंदमयी माँ ने जो बताया है ना, इससे बढ़कर के और कोई मंत्र नहीं है। देखो, सुनो, मत बोलो। बोलना माने मन की अभिव्यक्ति। हो, मन है पानी और बोलना है बर्फ। मन है कारण, शब्द है कार्य। यदि आप कार्य को निर्माण नहीं करोगे तो आप कारण रूप से रहोगे।
तो अपने मन को संवारना है तो पहली बात यह है, जो हमारी पुरानी आदतें है, बोलना नहीं चाहिए, लेकिन हमारे पड़ोसी की बहू हमारे बहू से हजार गुना अच्छा है। अरे महारानी, तू जानती है कि बोलना नहीं चाहिए, चुप क्यों नहीं बैठती? ये जब उल्टी आती है ना आदमी को तो रोक नहीं सकता। इसी प्रकार से एक बार अंदर आ गया ना, बोल बोल ही देना है। देखो संतो, ये बहुत बड़ी साधना है। किसी पर भी कोई कमेंट नहीं जगत में। यत्र यत्र मनो याति तत्र तत्र समाधया। ये है मन को कंट्रोल करने की एक टेक्निक। देखो, और अब मन को संवारना है तो हमारे डिफॉल्ट सेटिंग बंद कर दिए। अब मन को हेल्दी रखना है। अब मन को हेल्दी रखने की दो तीन टेक्निक आपको बताए। पहली टेक्निक सुबह बताई थी, अपने आप से बोलना बंद करो। हम आपको चित्तवृत्ति निरोध के फंसाए नहीं, नहीं जा रहे, उस चक्कर में मत पड़ना कभी। चित्तवृत्ति निरोध सभी योगियों को पूछ लो, हो गया क्या कभी? खामोखाम परेशान करते रहते। चित्तवृत्ति निरोध नहीं करना है। फिर अपने आप से मत बोलो, शुरू कर दो, एक मिनट, फिर बढ़ाओ दो मिनट, फिर बढ़ाओ तीन मिनट, और एक बार आपको उसमें आनंद प्रकट हो गया ना, फिर देखेंगे आप जो वृत्ति रहित मन होता है वही चैतन्य है। पत्नी रहित पति वही आदमी है। हमको चैतन्य बनना नहीं है। आदमी पति बन सकता है, पति है आदमी कभी नहीं बन सकता, क्योंकि वो ऑलरेडी आदमी है। बनावटी पति था, आदमी नहीं था। इसी प्रकार से हम जो अपने आप को जीव मानते हैं ये बनावटी है, चैतन्य तो हमारा स्वरूप है। देखो, इसीलिए देहत्रय अतिरिक्तो हम, तो हमने फिर ये स्थूल देह से अलग होना यही सीखना है। ये जीवन मुक्त का लक्षण होता है, सजीवन मुक्त उच्यते। हम किसी को सर्टिफिकेट नहीं दे रहे, अपने में देखना है। तो देहत्रय अतिरिक्तो हम, इसकी क्या बात हो गई? तो पहले यदि हम स्थूल देह के साथ तादात्म्य करते हैं तो उसके क्या लक्षण है?
देखो, कार्यानुमेया सुधियैव गम्या, भगवान शंकराचार्य कहते हैं जो कार्य से ही अनुमित किया जाता है। जैसे किसी को कोरोना हो गया तो फिर कैसे पता चलता है? उसके लक्षण देखते हैं, लक्षण से हाँ इसको कोरोना हो गया। इसी प्रकार से हम देहात्म भाव इस रोग से पीड़ित है, ये कैसे पता चलेगा? देखो, हमको तो लगता है नहीं कि हम देहात्म भाव में हैं। इसके लक्षण है संग्रह वृत्ति, चीजों को इकट्ठा करके रखना, यही देहात्म भाव का लक्षण है। देखो कितनी चीजों को हमने दुनिया में इकट्ठा करके रखा है। एक बार दिवाली के समय पहले किसी घर में सज्जन ने सोचा घर में बहुत कचरा हो गया है, इसको जरा साफ कर ले, और बेचारे ने मेहनत करके पूरा कचरा निकाल दिया, अब फेंकना है। फिर ऐलान किया, देखो मैं ये सब फेंक रहा हूँ, किसी का कोई इंपॉर्टेंट हो तो निकाल लेना, या तो मैं फेंक रहा हूँ सब, बहुत कचरा हो गया घर में। फिर वहाँ से आई महारानी सी बेलन देवी, मालूम है आपको बेलन देवी? बेलन देवी आ गई। आने के बाद ये क्या कर रहे, ये क्या कर रहे, ऐसा करके करके सेवेंटी परसेंट भी घर के अंदर आ गया। और दो कबूतर घर में, बड़ा कबूतर आया, पापा आपको कोई समस्या नहीं, ये मेरे काम की चीजें, वो हटा दी। अब बाकी वजह था पुरानी पॉलिश की डिब्बियाँ, टूटे ब्रश, ऐसी चीजें। छोटू आया, अरे ये तो मेरे खेलने के है, सब अंदर के अंदर आ गया। जितना बेचारे ने निकाला था सब का सब अंदर। वही हमारी आपकी स्थिति है। काम आएगा, अरे काम काहे के लिए आएगा? देखो तो देहात्म भाव का लक्षण क्या हो गया? वस्तुओं के प्रति संग्रह बुद्धि, यही देहात्म भाव का लक्षण है। इसका अर्थ ये नहीं कि नंगे होकर रहो, नहीं नहीं, उसमें आसक्त होकर के नहीं रहना है। अच्छा, फिर अब दूसरा है, हम दूसरा देह सूक्ष्म देह समझ आने के लिए मन कह देते हैं। दूसरा है मन। अब हम मन के साथ आसक्त है <clears throat> या मन भाव से जी रहे हैं, कैसे पता चलेगा? <clears throat> उसके लिए बहुत ही सिंपल टेक्निक है।
हमारा बृहदारण्यक उपनिषद कहता है, कहती है, तत्र माता अमाता भवति, तत्र पिता अपिता भवति। सुषुप्ति अवस्था में माँ माँ नहीं होती, पिता पिता नहीं होते, जागृत अवस्था में यही हो जाते, कहाँ से आए? <clears throat> तो सूक्ष्म देह के साथ तादात्म्य का अर्थ हो गया, हम रिश्ते नातों में फंस जाते हैं। <clears throat> तो देह त्रया अति तो हम का अर्थ क्या हो गया? हमने अपने घर से सूखा कचरा और गीला कचरा हटा दो। देहात्म भाव के साथ जो इकट्ठा होता है वो सूखा कचरा, और मन के साथ तादात्म्य करने के या सूक्ष्म देह के साथ तादात्म्य करने से जो होता है वो गीला कचरा। दो हटा दो। और हम ये रोज करते हैं, कब? जब खर्राटे मारते हैं तब। या निशा सर्वभूतानां तस्यां जागर्ति संयमी, यस्यां जागृति भूतानि सा निशा पश्यतो मुने है। पश्यतो मुने जीवन मुक्त। जिस परमात्मा तत्व के प्रति यह जीवन मुक्त पुरुष जागृत है, उसके लिए साधारण व्यक्ति सो रहे हैं। कहाँ है परमात्मा, कहाँ है भगवान? और ये द्वैत को लेकर के जागृत ये अज्ञानी पुरुष जितने जग गए हैं, द्वैत को सत्य मानते हैं, इस द्वैत के प्रति ज्ञानी पुरुष सुप्त है, उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो, इसीलिए देहत्रय अतिरिक्तो हम शुद्ध चैतन्यम अस्मि हम। तो इन तीनों का जो आधार है शुद्ध चैतन्य, वही मेरा स्वरूप है। और इसीलिए ब्रह्म अहम अस्मि इति यस्य अंतः, जिसके अंतःकरण में इसमें कोई भी संदेह नहीं है अपने बारे में। कस्त्वम को हम कुतमायातः कामे जननी को मे तातः, ये सब प्रश्न खुल गए। ऐसा जो है अहम ब्रह्मास्मि थी यस्यांतः स जीवन मुक्त उच्यते। तो साधना क्या करे? खेलना शुरू करो, जीवन मुक्त जीवन मुक्त। बच्चे नहीं खेलते क्या? भाई बहन पति पत्नी बन जाते। अब खेल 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 रहे कि मैं पापा हूँ तुम मम्मी हो, ठीक है, खेलना शुरू करो ना। जीवन मुक्त है, किसी ने डांटा, अरे मैं तो जीवन मुक्त हूँ, मुझे तो अपमान होता ही नहीं। देखो, मजा आएगी जीवन में एकदम। Give it a try. ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम। श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।